साथियों, बहतर इंफ्रास्ट्रक्चर, बहतर कनेक्टिविटी का सबसे अधिगलाब हमारे टूरिजम सेक्टर को होता है। मेरा ये हमेशा से मत रहा है कि टूरिजम एक ऐसा सेक्टर है जिसमें हर किसी के लिए कमाई के साधन है। कम से कम निवेश में अधिक से अधिक आमदनी टूरिजम के माद्यम से संबव है। इसी सोच के साथ देश लोकल टूरिजम के लिए भोकल हो इसके लिए अनेक स्तरों पर काम चल रहा है। ताजमहल जैसी धरोहरों के आसपास आधुनिक सुविधाई विक्सित करने के साथ ही टूरिष्टों के लिए इस अफ ट्राइविलिंग भी बढ़ाई जा रही है। सरकार ने न सिर्व इविजा स्कीम में सामील देशों की संख्या में काफी वृद्धी किये हैं। इसके साथ ही होटेल डूम टैरिप पर टैक्स को भी काफी कम किया है। स्वदेश दर्शन और प्रसाज जैसी योजनाओं के माध्यम से भी टूरिष्टों को आकरसित करने के प्रयास किये जा रहे हैं। सरकार के प्रयासों से भारत अब ट्रावेल और टूरिजम कम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में चौतिसवे नंबर पर आ गया है। जबकी 2013 में भारत इसी इंडेक्स में 65 में नंबर पर रुका पड़ा था। आज वहां से इतनी प्रगती हुई है। मुझे उमीद है जैसे जैसे करोना की स्थिती सुधर्ती जा रही है वैसे ही बहुत जल्द ही टूरिजम सेक्टर की रोनक भी फिर से लोट आएगी। हुआ है